Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. जैसा कि आप जानते हैं कि हम एक मिशन चला रहे हैं जिसका नाम है मिशन 2023, जिसमें ढेर सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आपको वीडियो के माध्यम से प्रोवाइड किए जा रहे हैं। तो लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने देखा था यूनिट फर्स्ट का क्वेश्चन आंसर्स एंड आज हम स्टार्ट करने वाले हैं यूनिट सेकेंड का प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आंसर्स, जिसमें से ये है हमारा सेकेंड यूनिट ह्यूमर का। तो स्टार्ट करते हैं हमारा इंपॉर्टेंट questionanswer. तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है describe Jack and Jill's house and the things that impressed Aunt Jane. ये क्वेश्चन आपका आया हुआ है पिछले ईयर, ठीक है, टू थाउजेंड, अ, ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आया हुआ है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो जैक एंड जिल के घर के बारे में यदि वर्णन किया जाए तो उनका घर काफ़ी सुंदर है, काफ़ी बड़ा है, एक आरामदायक बैठक रूम है। इसके अलावा उनके पास रेडियोग्राम है, है ना, रेफ्रिजरेटर है, कार है, ढेर सारी चीज़ें हैं। और यही जो चीज़ें हैं वो आंट जैन को इम्प्रेस करती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा। The lounge of Jack and Jill's house was charming and cozy, having pretty furniture. Moreover, they have got a radiogram, a car, a piano. Those all things impressed Aunt Jane. तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि आंट जेन को इम्प्रेस करती है। लेकिन ये बात है कि ये जो चीज़ें हैं, जितनी भी चीज़ें हैं, ये उन्होंने इंस्टॉलमेंट पे लिया हुआ है, उनका खुद का नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन होगा, Why was Aunt Jane worried about her gift check? अब यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो आंट जेन है वो अपने गिफ्ट चेक के लिए क्यों इतनी चिंतित है, उन्हें किस बात की चिंता है? उन्हें इस बात की चिंता है कि जब जैक एंड जिल की शादी होती है तो उनके शादी के वक्त ये एक चेक देती है, और कितने की चेक देती है? 200 पाउंड की चेक देती है। पाउंड एक इनमें से एक मुद्रा है, जैसे भारत की यदि हम बात करें तो भारत में भी रुपया पैसा चलता है, वैसे ही इस स्टोरी में पाउंड की बात हो रही है। तो ये एक चेक देती है, उस चेक में होता है 200, लेकिन उन्हें ऐसा लगता है कि ये गलती से 200 की जगह पे 2000 का तो चेक नहीं दे दी है, यानी 2000 पाउंड का चेक तो नहीं दे दी है, जिसकी वजह से इन्होंने, इनके पास कार है, पियानो है, रेडियोग्राम है, इतना सुंदर घर है, तो इन सारी चीज़ों को देख करके इन्हें चिंता प्रतीत होता है, इसीलिए ये काफ़ी चिंतित है, इसीलिए ये वरीड है। तो इसका आंसर हो जाएगा Aunt Jane was worried about her gift check because she was thinking that she had put 2000 pounds by mistake. Okay, तो ये हमारा आंसर होगा। Now let's see the next question. Our next question is why did Aunt Jane refuse to lie down on the bed? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो आंट जेन है वो बिस्तर पे लेटने से, बिस्तर पे सोने से वो इनकार कर देती है, मना कर देती है। क्यों? तो इसका रीज़न ये है कि इनका कहना है कि जो भी चीज़ इनके पास है, जैक एंड जिल के पास है, चाहे बिस्तर हो, चाहे कार हो, चाहे जो घर है वो कहो, यहाँ तक कि उनका जो बेबी है, उनकी जो बेबी है वो भी उनका खुद का नहीं है, वो हर एक चीज़ें इंस्टॉलमेंट पे लिए हुए हैं। तो इसीलिए मना कर देती है क्योंकि ये जो बिस्तर है वो उनका नहीं है। तो यही आपका आंसर होगा। Aunt Jane refused to lie down on the bed because the bed did not belong to Jack and Jill, क्योंकि जो बेड है वो जैक एंड जिल के नहीं है, इसी वजह से। Now let's see the next question. How much did Jack earn? How much does he pay towards the installments and how could he manage to pay it? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो जैक है वो कितना अर्न करता है, कितना कमाता है और वो कितना इंस्टॉलमेंट पे पे करता है और इन चीज़ों को वो कैसे मैनेज करता है, ये हमारा क्वेश्चन है। तो जैक कितना अर्न करता है? जैक सिक्स पाउंड, सिक्स पाउंड कमाता है, टेन पाउंड, दस पाउंड वो इंस्टॉलमेंट पे पे करता है। अब देखिए सिक्स पाउंड वो अर्न करता है और टेन पाउंड वो चुकाता है, पे करता है। तो वो कैसे करता है? तो वो क्या करता है, वो एक लोन लेता है एक कॉरपोरेशन से, और मीन्स वो लोन लेता है और लोन के द्वारा फिर वो मैनेज करता है। तो इसका आंसर इस तरह से हो जाएगा, Jack earn six pounds towards the installments, he pays ten pounds with few quarterly payments. He managed to pay this amount from Thrift and Providence Trust Corporation. तो इस तरह से वो क्या करता है, लोन लेकर के वो पे करता है और इस तरह से वो मैनेज करता है। Now let's see the next question. Our next question is why was Blenkinsop absent the day before? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो बैंकनसॉप नाम का लड़का है वो पिछले दिन यानी एक दिन जस्ट पहले वो क्यों एब्सेंट था, इसका रीज़न क्या है। तो वो क्या बहाना करता है, तो उसका बहाना था कि वो किसके पास गया हुआ था, वो डेंटिस्ट के पास गया हुआ था। तो इस तरह से वो डेंटिस्ट के पास जाता है, यही मीन्स वो बहाना करता है। एक्चुअल में तो वो कहीं जाता नहीं है, वो बहाना करता रहता है, एक्सक्यूज़ बनाता रहता है। तो इस तरह से वो कहता है कि वो डेंटिस्ट के पास गया हुआ था बिकॉज ऑफ डेंटिस्ट। तो आंसर हो जाएगा Blenkinsop was absent yesterday due to the dentist. Okay, now let's see the next question. Our next question is Blenkinsop did not line up for PE because he had. यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो बैंकनसॉप है वो पीई के लिए, यानी फिजिकल एजुकेशन के लिए वो लाइन अप नहीं करता है। क्यों? क्योंकि उसके पास क्या रीज़न था इन तीनों में से, no kit, shoes and grandmother. तो इनमें से नो किट वाला हमारा ऑप्शन सही होगा, नो किट।
इस तरह से। तो ये होगा हमारा आंसर। तो वो क्या बहाना करता है? वो बहाना करता है कि मेरे पास किट नहीं है। Okay, now let's see the next question. What did Uncle Podger ask the maid to bring and what did he forget to tell her? तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो अंकल पोजर है वो मैड को क्या लेने के लिए भेजते हैं और क्या कहने के लिए वो भूल जाते हैं। तो वो मैड को क्या लेने के लिए भेजते हैं? वो उनको एक खूंटी, जिसे हम कहते हैं नेल, तो नेल लेने के लिए वो भेजते हैं, लेकिन वो कॉर्ड यानी रस्सी लाने के लिए, कहने के लिए वो भूल जाते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो इस तरह से होगा, Uncle Podger asked the maid to brought six penny worth of nails and he forgot to tell her for a bit of picture cord. तो पिक्चर कॉर्ड को कहने के लिए वो भूल जाते हैं, फिर से उनको दोबारा भेजते हैं। और जो नेल, जिस नेल को वो लाने के लिए भेजते हैं तो उस नेल की जो कीमत रहती है वो सिक्स पेनी, यानी जैसे मुद्रा है, पेनी भी एक मुद्रा है, तो सिक्स पेनी की कीमत की जो नेल है, खूंटी है, उसे लाने के लिए वो भेजते हैं और उन्हें दूसरी चीज़ रस्सी लाने के लिए कहने के लिए वो भूल जाते हैं। तो इस तरह से वो एक ही काम को बार-बार कराते हैं, यानी एक ही एक ही बार में वो काम हो जाता, लेकिन वो दोबारा उसी काम को कराने के लिए फिर से मैड को भेज देते हैं। तो इस, इस तरह से ये भी काफ़ी, ये जितने भी लेसन है ना, तीनों लेसन, ये तीनों लेसन ह्यूमर से ओतप्रोत है। इट मीन्स इसमें हंसी वाली बात है। तो इस तरह से आज हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कर लिए हैं। I hope you understood this video lecture very well. I will meet you in the next video lecture. Till then, thank you.